हेलो एवरीवन, आज मैं पजल टेस्ट का क्वेश्चन लेके आई हूँ। पजल जो है Reasoning का एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इससे बैंक, एसएससी, रेलवे सब में एटलीस्ट 10 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो पजल समझने में भी थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा। तो चलते हैं क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है A B C D E और F, 6 व्यक्ति ताश खेल रहे हैं। इस समूह में ए के पिता, माता और चाचा भी शामिल थे। इस समूह में 2 महिला भी थी। बी जो कि ए की माँ है, अपने पति से अधिक अंक प्राप्त किए। डी ई से अधिक अंक, लेकिन एफ से कम अंक प्राप्त किया है। ई की भतीजी सबसे कम अंक प्राप्त की है और ए के पिता ने एफ से अधिक अंक प्राप्त किया है। इसके बावजूद भी वो इस खेल में जीत नहीं सके। चलते हैं, पहले इसको सॉल्व करते हैं। इस समूह में ए के पिता, माता और चाचा भी, इस समूह में 2 महिलाएं भी थी, ओके, 2 फीमेल्स। बी जो कि ए की माँ है, बी ए की माँ है, ओके, बी जो कि ए की माँ है, अपने पति से अधिक अंक प्राप्त की है। अपने पति, इसका जो भी पति होगा उससे ज्यादा अंक प्राप्त की है, ओके। उसके बाद डी ई से अधिक अंक, डी ई से अधिक है, ई से अधिक है, लेकिन एफ से कम है, एफ से कम अंक प्राप्त किया है। ई की भतीजी सबसे कम अंक प्राप्त की है। ई की कोई भतीजी होगी जो कम अंक, सबसे कम अंक प्राप्त की है। इसको पहले अभी छोड़ देते हैं। ए के पिता ने एफ से अधिक अंक प्राप्त किया है। ए का पिता जो यहाँ पे जो भी होगा वो एफ से अधिक अंक प्राप्त किया है, एफ से अधिक अंक प्राप्त किया है, ओके। इसके बावजूद भी वो जीत नहीं सके, मतलब इसका जो पिता होगा उससे भी ज्यादा अंक किसी का होगा, तो ये इसका है। इसके बाद यहाँ पे तो एफ से ज्यादा, एफ से कम है डी, डी से कम है ई। तो अभी देखते हैं A B C D E, तो अभी बचता है बस सी और ए, तो सी यहाँ हो जाएगा, सॉरी ए, ए की माँ बी, बी का ए का पिता सी। इसको अब अरेंज कर लेते हैं। बी सबसे ज्यादा, उसके बाद सी, उसके बाद एफ, फिर डी, फिर ई।
अब बचा है बस ए। ए सबसे कम अंक प्राप्त किया है, तो ए सबसे कम अंक प्राप्त किया है। ई की भतीजी सबसे कम अंक प्राप्त किया है। ई की भतीजी, ए मतलब ए माइनस में होगा जो भतीजी होगी, और सी का भाई होगा ई, सी का भाई होगा ई। ये जो है ये नंबरिंग का अंक प्राप्त करने का ये अरेंजमेंट है। और इसका आप देख लेते हैं कौन किसका पिता है। तो बी की माँ, उसके बाद ए, बी का पति सी, फिर सी का भाई ई, सी का भाई। अब देखते हैं क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है खेल को किसने जीता है। खेल में सबसे ज्यादा अंक बी का आया है, तो बी सबसे ज्यादा है, बी जीता है। उसके बाद और क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन की ओर। उसके बाद आगे क्वेश्चन है सबसे कम अंक किसने प्राप्त किया। सबसे कम अंक ए ने प्राप्त किया है, तो ए ऑप्शन हो जाएगा। उसके बाद बी का पति कौन है? बी का पति सी है, तो C option number 4 C answer होगा। और उसके बाद क्वेश्चन है इस खेल में द्वितीय स्थान किसने प्राप्त किया? तो द्वितीय स्थान सी ने प्राप्त किया, तो आंसर ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा, सी आंसर है। Thank you friends, मिलते हैं अपने अगले वीडियो पे। तब तक के लिए अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you very much.
Hello friends, JMC class में आपका स्वागत है। हमारा लक्ष्य आपको फ्री में एजुकेशन देना है और आपको अपने लक्ष्य तक पहुंचाना है। हर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम का टेस्ट सीरीज।